<coughs> पुचका देव की जय।
हरे कृष्ण। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं तस्मै श्री गुरुवे नमः। श्री चैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरौ श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं सागरजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं सावद्वैतं सावधूतं परिजनासहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यतारिणे श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। आज का संदर्भ में हम 24 गुरुओं के बारे में हम उसके आगे देखेंगे, जहाँ हमने कल छोड़ा है। कल हमने देखा कि पृथ्वी जो है वो काफ़ी, हम नेचर से क्या सीख सकते हैं। अगर आप गुरु, गुरु जो है एक बाहर जो व्यक्ति हैं वो तभी आपके जीवन में काम आ सकते हैं जब आपके अंदर जी सीखने की इच्छा हो। अगर आप सीखना नहीं चाहेंगे तो कोई आपको मदद नहीं कर सकता। सीखने की इच्छा अगर नहीं है, मदद कोई नहीं कर सकता। सीखने की इच्छा है तो हर चीज़ में कुछ ना कुछ आपको लेसन दिखाई देगा। हर समय आपको एक दिखेगा, यहाँ से ये सीख सकते हैं, यहाँ से ये सीख सकते हैं। तो सीखने की इच्छा उसमें होती है जो नम्र हो जाता है। अहंकार में आदमी सीखता नहीं है और अहंकार पतन का कारण है। तो कल हमने देखा पृथ्वी सहनशील है, सबको सहन करना सिखा सिखाती है। कोई इसको पैर भी मारता है तो भी उसको आश्रय देती है, है ना। धरती कितना आश्रय देती है सबको। उसके बाद हमने देखा कि जो पर्वत हैं और वृक्ष हैं वो देना सिखाते हैं कि हमेशा देना सीखो, हमेशा देते रहते हैं। उसको आप मारते भी है, पेड़ को जो काटने जाते हैं, पहले तो सुबह जाते हैं काटने के लिए, थोड़ा काटते हैं, उसके बाद धूप हो जाता है तो उसी के छाया में जाके आराम से सो जाते हैं। पता है अभी ये थोड़ा ही कटा है। फिर शाम होता है, फिर ये लोग उठ के उसी पेड़ को काटते हैं और काट के शाम को ले जाते हैं। तो पेड़ कितना देना जानता है, कटते हुए भी आपको छाया दे रहा है। देना सीखा। तो देना सीखना होगा हमको पेड़ों से कि देना इसको कहते हैं। पत्थर मारो तो फल देते हैं, है ना, हर तरह से देते हैं। वैसे साधु को सीखना चाहिए कि पेड़ भी इतना दे सकते हैं तो साधु को कितना देना चाहिए। तीसरा आपने सीखा प्राणवायु। प्राणवायु जो हमारे अंदर होता है वो जितना भूख रहता है उतना ले लेता है, उतना पचाता है, उससे ज़्यादा नहीं। जैसे उतना हो जाता है आपका लगता है भूख खत्म हो जाता है, वो आपको एक सेंस आ जाता है। जीभ की ललक अलग है, ये खाना है उसके बाद वो खाना है। पूरा खाने खाने के बाद आपने मिठाई खा लिया, मिठाई खाने के बाद आपने पानी पूरी खा लिया, पानी पूरी खाने के बाद आपने थोड़ा सा चाट भी खा लिया, सब खाने के बाद आपने दवाई खाया, दवाई खाने के बाद आपको नींद आ गया। तो ये ये तो जीभ का वेग हो गया, <clears throat> वेग हो गया। लेकिन जो प्राणवायु है वो जितना लेता है उतना पचाता है, वो आपको इंडिकेशन दे देता है प्राणवायु कि अब हो गया। <clears throat> उसके बाद हमने सीखा वायु। हवा से क्या सीखते हैं? हवा से हमने सीखा कि हवा कोई चीज़ को उठाती है और उसको लेके फिर छोड़ देती है। जैसे कि हवा एक दुर्गंध वाले जगह से निकली, नाले से, उसका दुर्गंध जो है हवा का गुण नहीं है, दुर्गंध जो है उस मिट्टी का गुण है, जगह का गुण है। उसको उठा के वो थोड़ा आगे जाती है, उसको छोड़ के कहीं सुगंध वाले गार्डन से सुगंध उठाती है, उसको भी लेके थोड़ा दूर जाती है, फिर छोड़ के चलते रहती है। जो चलते रहती है वो कहीं से आसक्त नहीं होती, वो वायु का गुण है, हमेशा चलते रहती है। और जो रुक जाए फिर वो वायु नहीं है ना। जैसे फुटबॉल है, परम पूज्य राधा गोविंद महाराज जी कहते हैं कि फुटबॉल की जो हवा है वो रोक ली गई है, तो जब हवा रुक गई तो सब लोग उसको लात मारते हैं, लात मार के उसको उड़ा देते हैं। इधर से वो मारता है, उधर से वो मारता है, इधर से वो मारता है। तो महाराज जी कहते हैं कि सबको होना चाहिए, साधु को होना चाहिए मुक्त हवा के जैसे, किसी आश्रम पे भी डिपेंड नहीं होना चाहिए। जैसे आप डिपेंड हो जाएंगे, कोई ना कोई अथॉरिटी होगा जो आपको इधर से लात मार देगा, उधर से लात मार देगा। मुक्त पुरुष के जैसे रहना चाहिए, है ना। झोला उठाए, प्रवचन किए, लोगों को ज्ञान दिए, सब अपना उठाए, वहाँ से आगे निकल गए, वहाँ से आगे निकल गए।
है ना। किसी के दबाव में, किसी के दबाव में आके सच बोलने से रुकना नहीं चाहिए। हम्म? बिगाड़ के डर से ईमान की बात बोलना जो है वो रुकना नहीं चाहिए। ईमान की बात बोलने से आदमी को डरना नहीं चाहिए कि मेरा बिगाड़ हो जाएगा, फिर वो साधु नहीं हुआ। साधु वही है जो सच बोलने के लिए डरे नहीं, भगवान के वाणी को सच को बोलने के लिए जो डरे नहीं वो साधु है। सन्यासी तो वो है जिसको एकदम निडरता प्राप्त हो चुका है, वो सन्यासी है, सन्यास ले लिया उसने, है ना। लेकिन सन्यास लेने के बाद अगर वो डर जाए, अगर वो सच बोलने से कतराए, तो हो गया वो हवा बॉल के अंदर दबी हुई हवा के जैसे हो गया, है ना। <laughs> कुछ साधु ऐसे हैं भारत में, भारत में नहीं या दुनिया में कहिए, जो कहते हैं <laughs> कि भूत नहीं होते, गेरुआ कपड़ा पहनने वाले साधु हैं, है ना, और बहुत बड़े बिजनेसमैन बन गए, और वो कहते हैं कि भूत वूत होते नहीं, शास्त्र में तो लिखा है, तो शास्त्र मानते नहीं है। तो चौथा अपराध है नाम का, जो वेदों को न माने वो नाम का अपराधी है, <clears throat> वेदों को नहीं मानने वाले। तो जो इनके नीचे जो साधु रह रहे हैं इनके मठों में, वो तो बंद गेंद की तरह हो गए ना, उनको तो कोई आज़ादी नहीं बचा फिर सच बोलने का। उन्होंने कहीं देखा भी कुछ उनको सही भी लग रहा है उसको व्यक्त नहीं कर सकते। इसलिए साधु को ऐसा किसी के प्रभाव में आके सच बोलने से रुकने वाला नहीं होना चाहिए। मुक्त व्यक्ति, निकल जाओ, छोड़ दो उस आश्रम को और निकल के चलते रहो, बस चलते बनो। शास्त्र जहां बोलोगे, जहां सच बोल दोगे, सच की अपनी कदर हर व्यक्ति जानता है, दुनिया जानती है सच क्या चीज़ है। आप सच बोल दीजिए, लोगों का फायदा हो गया, बस खत्म, आगे बढ़िए। जहां भोजन मिला ले लिए, आगे बढ़ गए, है ना। रहने का, रहने का ठिकाना और कहाँ क्या होगा ये ऊपर वाला देखे। तो वायु से हमें ये सीखना है, है ना। और उसके बाद हमने देखा आकाश को देखा कि आकाश जो है वो लगता है कि बटा हुआ है, आकाश जो है स्पेस है, हवा नहीं। आकाश स्पेस है, स्पेस। जैसे कि ये अपने दरवाजे, कमरे, खिड़की भी आप लगा दो, फिर भी आप यहाँ से अगर दरवाजे, दीवार पे अगर आप जोर से बोलोगे तो उधर के दीवार में सुनाई पड़ेगा। पहले के ज़माने में ऐसा लोग करते थे, कान लगाते थे दीवार में, सुनते थे बगल वाले के घर में क्या हो रहा है, और उधर से आवाज़ आ जाती थी क्या क्या बोल रहा है सामने वाला। <clears throat> ऐसे घरों में कुछ ऐसे जगह बनाए होते थे जहाँ से दूसरों के घर के आवाज़ तक आ सके। एक टेक्नोलॉजी है अभी। अगर आप लखनऊ के इमामबाड़ा में जाएंगे तो यहाँ से लेके पचास फीट दूर तक आप दी-, दीवार में कुछ बोलेंगे, पचास फीट दूर के कोने में भी आपको वहाँ पे सुनाई पड़ेगा, एकदम स्पष्ट सुनाई पड़ेगा वो क्या बोल रहा है। बस कान लगाइए आप दीवार में। दीवारों को ऐसा हॉलो बनाया गया अंदर से, ऐसा सिस्टम बनाया गया कि कहीं से भी कोई आवाज़ बोले वो आवाज़ यहाँ से वहाँ जाए।
तो ये ये जो है आकाश जो है, आकाश रुकता नहीं, आकाश को आप रोक नहीं सकते, बांट नहीं सकते। लगता है कि आकाश बढ़ गया घर के बनने से, लगता है, देखने से लगता है, लेकिन आकाश नहीं बटा है, क्योंकि आवाज़ तो जा रहा है, है ना, आवाज़ जा रहा है, मोबाइल का रेंज आ रहा है, मोबाइल का रेंज आया, आवाज़ जा रहा है, आप प्रार्थना कर रहे हैं, भगवान को जा रहा है, भगवान की ब्लेसिंग्स आपको आ रहे हैं, आपको हिचकी लग रही है और आप कह रहे हैं माँ ने याद किया है, तो वो तो बीच में कितने सारे दीवार हैं। इसका मतलब आकाश जिस माध्यम में वो हिचकी का फ्रीक्वेंसी चल रहा है, वो फ्रीक्वेंसी को ये इन चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं है। <clears throat> उस सटल फॉर्म में सूक्ष्म रूप से इनको पार करता हुआ जा रहा है। मोबाइल का वेव भी पार कर जा रहा है, <clears throat> है ना। आकाश रुकता नहीं, ऐसा प्रतीत होता है कि रुका है। वैसे ही साधक को वैसे ही जो है हमको समझना चाहिए कि भगवान जो हैं वो भिन्न भिन्न प्रतीत हो रहे होंगे, लेकिन भगवान जो हैं एक हैं। वैसे फिर हमने देखा भगवान हो सकता है इस आदमी के अंदर आपको लगे कि ये ये नालायक है, ये ऐसा है, वो ऐसा है, तो लेकिन फिर भी वो अलग-अलग होने के बाद भी भगवान की स्थिति या जो आत्मा की स्थिति है वो अलग-अलग नहीं देखी जा सकती। हमने जल देखा कि जल जो है स्वच्छ करता है, मधुर करता है, वैसे ही साधक को वैसा होना चाहिए। फिर हमने अग्नि को देखा। <clears throat> अग्नि देखेंगे अभी कि अग्नि कैसा होता है। आज हम अग्नि से चालू करेंगे। अग्नि, अग्नि में क्या क्या होता है? अग्नि में श्लोक है तेजस्वी। अग्नि में होता है तेज। तेज मतलब होता है, उसको आप देखिएगा तेज होता है उसके अंदर। दीप्त, दीप्त मतलब होता है प्रकाश। तेज मतलब होता है स्पीड। अग्नि में स्पीड होता है, तेज का मतलब होता है चमक होता है उसमें, और दीप्त का मतलब होता है प्रकाश। थोड़ा सा फर्क है दोनों, लग रहा है एक जैसे वर्ड है लेकिन एकदम एक नहीं है, है ना। हम्म। दीप्त जैसे कि किसी के चेहरे से बहुत आभा आ रही है तो उसको लाइट नहीं कह सकते, लेकिन उसको तेज कह सकते हैं। उसके बाद दुर्घर्ष, दुर्धर्ष होता है अग्नि।
दुर्घर्ष का मतलब होता है कि इसको आप इंद्रियों से हरा नहीं सकते, हराना इसको कठिन है। अगर अग्नि कहीं जल गया, बुझाना आसान नहीं होता। आग को बुझाना, कहीं जल रहा है, बिल्डिंग विल्डिंग जल रहा है, बुझाने में बुझाने में बहुत सारा पानी, बहुत सारे लोगों का बुझाना आसान नहीं होता अग्नि को। इसलिए किसी को बर्बाद करना होता है तो अग्नि का मदद लिया जाता है। बॉम्ब वॉम्ब के अंदर अग्नि होता है, क्योंकि ये दुर्घर्ष है, इसको बर्बाद करता है, इसको कंट्रोल करना संभव नहीं। और उदर भाजन, इसको कहते हैं, अग्नि को कहते हैं उदर भाजन। उदर मतलब पेट, भाजन मतलब खाना। जो भी उसके पेट में डाल दीजिएगा वो खा लेगा। इन्हें बोलेगा कि मीठा नहीं खाएंगे, नमकीन नहीं खाएंगे, नमक नहीं चलता है, तेल नहीं चलता है, डालते जाइए खाता जाएगा, खाता जाएगा। और जितना तेज अग्नि रहेगा उसमें पानी भी डाल दीजिएगा तो उसको जला के भाप बना देगा। अग्नि का ये स्वभाव है, उदर भाजन, है ना। और साथ में हाँ इसी तरह, और दूसरा है मल को जो है, दूसरे का जो दोष है लेता नहीं, दोष लेता नहीं, ये अग्नि का गुण है, किसी का दोष नहीं लेता है। जैसे कि अगर अग्नि में आप कुछ गंदा चीज़ डाल दीजिएगा उसको भी जला देगा, अग्नि में दोष नहीं घुसा पाएगा। अच्छा चीज़ डाल दीजिएगा उसको भी जला देगा, शव को जला दीजिए, डेड बॉडी भी जला देगा, है ना। खाना में जलाइएगा तो खाना, लकड़ी कोयला जला के खाना पका देगा। वो किसी का दोष लेता नहीं, सबको जला के, सबको राह करके, सबको शुद्ध कर देता है। वैसे ही साधु महात्मा जो होने चाहिए उनको अग्नि के जैसे होने चाहिए। कैसे होने चाहिए? तेज होना चाहिए उसमें। उसको जब बोले ना लोग ठहर रहे हैं, उनका इल्यूजन हिल जाए, उनके बोलने से लोगों का भौतिक सोया हुआ जो स्थिति है जाग के उठ जाए और उठ के समझ जाए कि या अब जो है ऐसे नहीं चलेगा जीवन, जीवन में ऐसे नहीं चलेगा, कैजुअल लाइफ नहीं चलेगा, हमको कुछ करना चाहिए। वो तेज होना चाहिए आवाज में। और दीप्त, दीप्त मतलब वो जब बोले तो उसके, उसको सुन के लोगों के जो ज्ञान की जो बुझी हुई जो है वो दीप्त जल जाए, वो इनलाइटन हो जाए व्यक्ति, है ना। वो व्यक्ति को ज्ञान पता चल जाए क्या है, लाइट हो जाए। दुर्घर्ष, उसको आप किसी भी तरह से उसको आप हरा नहीं सकते। सच्चा साधु है उसको आप दबा नहीं सकते, हाँ, चाहे कितना भी आप कुछ कर लीजिए। प्रभुपाद अमेरिका गए और अमेरिका में जाके उन्होंने वहाँ पे बोल दिया कि शराब मत पियो, मांस मत खाओ, ये मत करो, वो मत करो, सब बोल दिया, उल्टे नियम सब उनके हिसाब से, फिर भी वो लोग कुछ नहीं कर पाए। पूरे दुनिया में उन्होंने खोल दिया। रसिया गवर्नमेंट ने तो बोला कि हरे कृष्णा हमारे लिए थ्रेट है, लेकिन आज पूरा रसिया हरे कृष्णा हो गया। ये दुर्घर्ष है। उदर भाजन, जितना पेट में आ जाए खा ले, उससे ज़्यादा ले, अलग से कहीं बैग रखने का जरूरत नहीं। साधु वो है जो बस जो पेट ही उसका बैग है। जो खाना आपने खा लिया और जो विद्या आपने पा लिया वो आपका है, बाकी संसार में कुछ आपका नहीं। जो भोजन आपने पा लिया, जो ज्ञान आपने ले लिया, है ना, यही आपका है, बाकी कुछ आपका नहीं संसार में। तो जाता है, किसी को ज्ञान देता है, उसके समस्याओं को सॉल्व कर देता है, उसके दोष को अपने ऊपर नहीं लेता है। ये नहीं कि अब उसी पे वो भी सोचने लगा रे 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 लोग कितने दुखी हैं, और खुद भी दुख में चला गया और खुद भी रो रहा है बैठ के, उसका दोष वो लेता नहीं कभी। वो धीर धीर धैर्य धैर्य होता है उसमें, वो दोष लेता नहीं। तो ये अग्नि के गुण जो हैं एक साधक में होने चाहिए। केवल साधु का मतलब कोई भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि असाधु का मतलब बाबा जी साधु होंगे। साधु का मतलब कोई भी साधु हो सकता है, स्त्री भी साधु हो सकती है, बच्चा भी साधु हो सकता है, लड़की भी साधु हो सकता है, लड़का भी साधु हो सकता है, बूढ़ा भी हो सकता है, बूढ़ी भी हो सकती है, कोई भी साधु बन सकता है। साधु का मतलब है उसको तेज होना चाहिए उसमें। शास्त्र बोले, शास्त्र समझाए, और बोलते बोलते उसका जो तेज है बढ़ता जाएगा। अग्नि का जो तरीका है, अग्नि में जितना घी डालिएगा और बढ़ेगा, और घी डालिएगा और बढ़ेगा। तो वैसे ही साधु का जो है जितना प्रचार करेगा, जितना कृष्ण के वाणी को निकालेगा, उतना ही वो तेजस्वी, उतना ही दीप्त, उतना ही दुर्घर्ष, उतना ही उदरभाजन, उतना ही ये अदोष हो जाएगा। वैसे ही गुण उसके अंदर बढ़ते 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 जाएंगे। जितना वो प्रैक्टिस करेगा उसका तेज और बढ़ जाएगा, शेर बन जाएगा पूरा, ये करते रहेगा तो अग्नि का गुण आ जाएगा उसमें, है ना। तो साधु दो तरह के होते हैं। कुछ होते हैं जो बोले बोलते हैं कि इसमें ये चेतना है, खान ये भी कहा गया है कि अगर अगर आप में वो तेज नहीं है तो सामने वाले का जो चेतना है आप में घुस जाएगा। जैसा खाओ अन्न वैसा होए मन, विषयी मन खाए नहीं कृष्ण स्मरण, विषयी मन हो खाए दुष्ट होए मन, दुष्ट मन नहीं होए कृष्ण स्मरण। विषयी जो अन्न होता है, जो व्यक्ति विषयी है, विषयों का चिंतन कर रहा है, वो अगर खाना बनाए तो उसके चिंतन को भी खाने में डाल देता है, और खाते ही आपको वो चिंतन जो है आपका चालू हो जाएगा, उसका चिंतन आप में घुस जाएगा।
तो जो लोगों के अंदर तेज कम है वो उसको अप्रभावित हो जाएंगे उससे। लेकिन जिसमें बहुत तेज है, जो कृष्ण के लिए पूरा लगा हुआ है तेज, जिसका अग्नि बहुत बढ़ा हुआ है, वो इन विषय के खाने को भी पचा के निकल जाएगा, पता भी नहीं चलेगा कि कब निकल गया। अगस्त मुनि जो थे, अगस्त मुनि जंगलों में महाराष्ट्र में उनका राम रामगढ़ में राम रामटेक में उनका आश्रम है। तो वहाँ पे जब अगस्त मुनि थे तो वहाँ पे इलवल और वातापी दो असुर घूमा करते थे। और ये लोग क्या करते थे कि इलवल जो है वातापी को काट के नॉनवेज बना के ऋषियों को खिला देता था, छल करके खिला देता था। और उसके बाद खाने के बाद बोलता था वातापी बाहर आओ। तो वातापी बाहर आओ बोलता था तो वातापी बाहर निकलता था पूरा एक होके, और उसका पेट फाड़ के ऋषि को इस तरह से मार देता था। इस तरह से कई ऋषियों को उसने मार डाला था। तो अगस्त ऋषि को पता चला कि ऐसा है। तो अगस्त ऋषि वहाँ बैठे, उसने वातापी को उसमें मिला उला के खिला दिया, खा लिया उन्होंने। खाने के बाद बोलता है वातापी बाहर आओ। तो अगस्त मुनि कहते हैं वातापी जीर्णो भवेत, वातापी तो मर गया, बुढ़ा गया, अब उसका तो पचन हो चुका है मेरे अंदर, अब वो बाहर नहीं आएगा। इलवल गुस्सा हो गया, उसने युद्ध किया, वो तो खैर ख़त्म हो गया। लेकिन तेज जो है वो तेज के ऊपर है कि कितना सामने वाला कैसा होता है। और ये हर साधक की जिम्मेदारी है कि अपना तेज बढ़ा के रखे। कहाँ पे ऐसा प्रभावशाली चीज़ आ जाएगा आपको प्रभावित कर देगा, इसलिए अपना तेज बढ़ाए रखना चाहिए। और अपना तेज बढ़ाने का मार्ग है भागवत पढ़िए, भागवत को संदर्भों को समझिए और बोलिए, दूसरों को बताइए। जो आप यहाँ सुन रहे हैं वो जाके बताइए किसी और को। जितना आप उसको बोलेंगे, जितना आप, आप बोलेंगे, वो लोग चाहे कम हो या ज़्यादा उसे मत देखिए, लेकिन जितना आप बोलेंगे, जितना इस वाणी को आप मुखरित करेंगे, मुखा से प्रभावित करेंगे, उतना ही ये आपके तेज को बढ़ा देगा। फिर आपको फर्क ही नहीं पड़ता कि आगे पीछे क्या हो रहा है, लोग क्या कर रहे हैं। आप पद्म पत्र इमाम बसा, पानी में रहने वाले कमल के पत्ते के जैसे हैं, जिसमें कि पानी में रह के भी उसमें पानी छूता नहीं, ऐसा बन जाएंगे। हरे कृष्ण। अग्नि, अग्नि का एक और गुण है। एक गुण तो हमने ये दिखाया, ये सब तेजस्वी दीप्त होता है, और एक गुण है अग्नि का। अग्नि को आप अगर टेढ़े लकड़ी में रखिएगा तो जो अग्नि निकलेगी वो टेढ़ी निकलेगी, है ना। बड़ी लकड़ी में रखिएगा तो बड़ी निकलेगी, है ना। छोटी लकड़ी में रखिएगा तो छोटी निकलेगी। जितना लकड़ी रहेगा उसके हिसाब से गोल लकड़ी अग्नि निकलेगी, सीधी लकड़ी से सीधी निकलेगी अग्नि, है ना। लेकिन वैसा दिखता है लेकिन वैसा है नहीं। तो omnipotent supreme lord having etern having eternally the bodies of higher and lower life forms created by his own potency appears to assume the identity of each. वैसे ही भगवान अलग-अलग जीवों में प्रवेश करते हैं। कभी हाथी के अंदर भी होते हैं, वेल के अंदर भी होते हैं, मछली के अंदर भी होते हैं, कीड़े के अंदर भी होते हैं, कॉकरोच के अंदर भी होते हैं, सबके अंदर होते हैं। और कॉकरोच का ताकत तो कम होता है, हाथी का ताकत तो ज़्यादा होता है, लेकिन फिर भी वो अलग-अलग होके भी वो एक है। वो दिखा रहा है कम, वो दिखा रहा है कम बस, लेकिन वो, वो जिस पात्र में जितना है उतना वो दिखा रहा है, लेकिन वो है एक। तो अग्नि से हम समझते हैं, अग्नि से हम ये दो चीज़ें समझते हैं। और आठवां गुरु देखेंगे, अग्नि सातवें गुरु थे, आठवें गुरु हैं चंद्रमा। चंद्रमा, चंद्रमा जो आठवें गुरु हैं उसके कैसे हैं कि चंद्रमा कभी घटता है, कभी बढ़ता है, कभी बढ़ जाता है, कभी पूरा हो जाता है। चंद्रमा तो अलग-अलग साइज में बनता है, लेकिन चंद्रमा तो घटता बढ़ता नहीं है। चंद्रमा की कलाएं घटती बढ़ती हैं, चंद्रमा आपको दिखता है घटते बढ़ते हुए, चंद्रमा में कोई चेंज नहीं हो रहा है, हमारे परसेप्शन में चेंज हो रहा है चंद्रमा को देख के, है ना। हाँ, वैसे ही चंद्रमा के घटने बढ़ने से अवधूत ब्राह्मण क्या देखते हैं? चंद्रमा के घटने बढ़ने से दत्तात्रेय जी जो अवधूत हैं, दत्तात्रेय जी कहते हैं कि चंद्रमा को देख के मुझे आत्मा और शरीर की याद आती है। आत्मा रहता है शरीर में, है ना, और शरीर कभी छोटा होता है। जब हम पैदा हुए जग हंसे हम रोए, ऐसी करनी कर चलो, हाँ ऐसी करनी कर चलो, हम हंसे जग रोए। शरीर जब पैदा हुआ तो कितना बड़ा था? साढ़े तीन किलो का। ज़्यादा होगा, हो सकता है आप चार, चार किलो होंगे, हो सकता है आप छः किलो भी हो सकते हैं या डेढ़ किलो भी हो सकते हैं, <laughs> लेकिन तीन चार किलो के होंगे, है ना। जब हम पैदा हुए तो तीन चार किलो का शरीर था, वो बड़ा हुआ, सब रो रहे हैं, थोड़ा बड़ा हुआ, पाँच बरस का भोला भाला, अब तो बीस भयो रे तूने कबहु ना कृष्ण कहो। जन्म तेरा बातों में बीत गयो रे तूने कबहु ना कृष्ण कहो। पाँच साल का जब होता है आदमी, दस किलो वजन होता है और उसके बाद वो बढ़ता है, दस पंद्रह किलो से बढ़ के बीस साल का जब हो जाता है, जब उसका सत्तर अस्सी किलो वजन हो जाता है, तब तक भी वो कृष्ण कहाँ कहता है। जन्म उसका बातों में बीत जाता है, अलग अलग चीज़ों करके उसका जन्म जो है बातों में बीत जाता है। शरीर उसका बड़ा हो जाता है, उसके बाद फिर वो परिवार चलाता है, बूढ़ा होता है, प्रौढ़ होता है, बूढ़ा होता है, बूढ़ा होता है फिर से वजन उतरता है, है ना, या चढ़ जाता है कभी कभी किसी किसी का, और फिर वो अंत समय आता है जब जीर्ण होके एकदम खटिए पे पड़ जाता है और खटिए पे अंतिम सांसें गिनता रहता है। तो बेचारा एकदम कमज़ोर, पेट खराब, दांत एकदम एकदम हिलने लगते हैं, आंखों से कुछ उसमें दिखता नहीं है, कान से उसको कुछ आ सुनाई नहीं पड़ता है, वो गला रूंधा हुआ रहता है और घर घर <coughs> उसका पूरा कफ जो है भरा रहता है और कफ से उसको आवाज़ नहीं निकल रहा होता है, लेटा होता है, कुछ कहना चाहता है लेकिन कह नहीं पाता है, बड़े परेशानी में, आवाज़ नहीं निकल रहा है, सांस नहीं जा रहा है, आंखों से दिख नहीं रहा है, कानों से सुन नहीं रहा है, खा रहा है तो उसका जो है पेट खराब निकल जा रहा है, दस्त हो जा रहा है, पूरा शरीर कमज़ोर हो गया, जीर्ण शीर्ण हो गया, कंट्रोल नहीं रह गया, ऐसे निढाल परास्त भाव से जब निरस्त हुआ पड़ा रहता है और पड़े हुए जब रहता है तो उसका शरीर जो है गर्म होना चालू होता है और उस गर्मी से वो एकदम परेशान होके उसका अंत समय एकदम निकट आ जाता है। तो इन स्थितियों में अगर आप देखेंगे, तो इन स्थितियों में देखते देखते अगर आप देखेंगे, बचपन से लेके बड़ा होने तक, बड़े होने से लेके प्रौढ़ से बुढ़ापे से जीर्णावस्था खटिए तक अगर आप देखेंगे, ये चंद्रमा के जैसे ही पहले बढ़ा और बढ़ के फिर घटा, बढ़ा और घटा, छोटे से हुआ बड़ा और बड़े से हुआ फिर छोटा, और वो भी अंत नहीं है, वहाँ से फिर निकलेगा और अगले शरीर में फिर से बढ़ा और घटा, बढ़ा और घटा, बढ़ा और घटा। चंद्रमा को देख के याद आना चाहिए कि ये मनुष्य शरीर भी हमारा चांद के जैसा ही है। दिखता है कि बढ़ा, दिखता है कि घटा, लेकिन ना घटा ना बढ़ा, इसमें जो रहने वाली आत्मा है वो कांस्टेंट है, वो एकदम फिक्स है, वो नहीं घटती है ना बढ़ती है। असली जो व्यक्ति है, असली जो चीज है, ना घट रहा है ना बढ़ रहा है, आत्मा वैसे ही के वैसे ही है, कुछ नहीं बदलाव हो रहा आत्मा के अंदर। जो ऑब्जर्वर है, जो एक्चुअल चीज है शरीर के अंदर, वो वैसे ही के वैसे है, उसमें कोई बदलाव नहीं हो रहा है। और आत्मा चूंकि सेम है, इसलिए शरीर के बदलाव को चांद से तुलना किया जा रहा है। तो नेचर में हम सीख सकते हैं।
सीखने के लिए बहुत कुछ है नेचर में। जब हमारा आँख खुलेगा, यही प्रकृति बहुत कुछ सिखाएगा। हर प्रकृति के हर एक चीज़ आपको बहुत कुछ सिखाएंगे। प्रकृति के ये जो बदलाव हैं, चांद के जैसे बदलाव, हाँ, एक बार परम पूज्य राधानाथ महाराज जी कह रहे थे कि जो नींबू का जो पेड़ है, वो नींबू के पेड़ में आप पानी डालते हैं नीचे, और पानी डालने से वो नींबू का पेड़ जो है उसको पानी खींच के वो साइट्रिक एसिड बनाता है उसको, खट्टा जो नींबू का जो रस होता है उसको साइट्रिक एसिड कहते हैं, केमिकल नेम है। <clears throat> और साइट्रिक एसिड बना के उसको एक पैकिंग करता है, वो पैकिंग किसमें, नींबू के फल में। और ऐसा पैकिंग करता है कि वो साइट्रिक एसिड जो है बनने के बाद वो पैक हुआ, और पैक कैसा हुआ है, बायोडिग्रेडेबल कंटेनर। ऐसा पैकिंग किया है कि उसको कहीं फेंक दीजिएगा तो सड़ के वो मिट्टी में मिलके बराबर हो जाएगा। जब हम पैकिंग करते हैं प्लास्टिक में और कहीं फेंक देते हैं तो प्लास्टिक तो सौ साल के बाद भी नहीं सड़ता है, वहीं पड़ा रहता है। नींबू का पेड़ जो रस को पैक कर रहा है वो ऐसा पैकिंग कर रहा है कि फेंक देने से मिट्टी में मिलके बराबर हो जा रहा है। ऐसा नींबू का पेड़ पैकिंग कर रहा है। और पैकिंग के साथ में उसमें आगे नींबू के पेड़ बनने का प्रोग्राम भी डाल दिया है बीज के रूप में, प्रोग्राम डाला हुआ है। अब वो बीज जहां गिर गया वो वहां पे एक नींबू का पेड़ उग जाएगा, और वो भी नींबू का जो है साइट्रिक एसिड पैक कर करके वो कंपनी बनते रहेगी, उसमें खर्चा कुछ है नहीं, सोचिए। और नींबू का जो रस है उस जब तक आप काटिएगा नहीं तब तक वो सड़ता नहीं है, और जब काट दीजिएगा तो एक घंटे में सूख खराब हो जाएगा। पैकिंग करके निकालता है। ये ऑब्जर्वेशन का प्रोग्राम भी डाल दिया है बीज के रूप में। तो इस तरह से इस तरह से हम देखते हैं। किसी ने सवाल किया है, सवाल को हम एंड में लेंगे। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ये जो ये जो ये जो नेचर है इसमें इतनी सारी मैजिकल चीज़ें हो रही हैं। अगर आँख खुली है आपको दिखते जाएंगी, और आँख बंद है सीखने का, अगर आपने वो लर्निंग का पॉइंट आपका ख़त्म हो गया है तो आप फिर कुछ सीखेंगे नहीं, वहाँ से कुछ सीखेंगे नहीं। तो ये चांद से हम ये सीखते हैं कि शरीर घटता है बढ़ता है। शरीर को देख के उसमें आप जाके उसको असली चीज़ मत मान लीजिए। असली चीज़ जो है वो आत्मा है, जो न घटता है न बढ़ता है। और इसलिए कहा गया है कि साधक को, साधक जब गायत्री करते हैं तो सुबह दोपहर शाम तीन बार अपने आत्मा के अस्थाई स्वरूप पे ध्यान करते हैं कि ये सूरज बदल रहा है, समय बदल रहा है, शरीर बदल रहा है, स्थान मेरा बदल रहा है, उम्र मेरी बदल रही है, मेरा पहचान जो है दुनिया में बढ़ रहा है, घट रहा है, लेकिन इसके साथ मैं नहीं बदल रहा हूँ, मैं कहीं नहीं बदल रहा हूँ। इस चीज़ को तीन बार ध्यान करते हैं और यही गायत्री है। इसके बारे में हम ज़्यादा नहीं कह सकते हैं, लेकिन इतना आप समझिए कि अपने स्थायीपन को याद करना, और ये जो है आत्मा का लक्षण है। और जब हम स्थायीपन को याद नहीं रखते, अस्थायीपन शरीर के ऊपर फोकस कर देते हैं, चांद के जैसा काम हो जाता है, है ना। आगे बढ़ते हैं। एक सवाल है, उदर भाजन कैसे? हमें तो सिर्फ कृष्ण प्रसाद ही खाना है, सब कुछ कैसे खा सकते हैं? <laughs> उदर भाजन का मतलब है, ये अग्नि का उदर भाजन कहने का मतलब है कि अग्नि का जो तेज है, जैसे अगस्त ऋषि के बारे में बात हुआ, सब कुछ नहीं खा सकते, सब कुछ नहीं खा सकते, लेकिन हर स्तर पे कुछ चीज़ें नहीं खाने के लिए होती। हर एक स्तर पे कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो आप खा नहीं सकते। जैसे कि जब नए साधक होते हैं तो कहा जाता है कि, कहा जाता है कि एकदम अब जो है वैष्णव का बना हुआ ही खाना है। लेकिन जब कोई प्रचार में निकलता है तो वो लोग थोड़ा सा रिलैक्स करते हैं इस रूल को कि कहीं जो है बिना प्याज लहसुन का है, साफ़ सफाई है, किसी हाँ किसी एक घर में है तो वहाँ पे उसको बोल के वहाँ पे भी बना के आप ले लेते हैं, और वो कभी ऐसा एक इमरजेंसी में वो चलता है। तो अब वो चलता जो है सबके लिए नहीं चल सकता है। जिसका इतना वेग है, जो रुक नहीं रहा है, घूम रहा है, यहाँ जा रहा है, वहाँ जा रहा है, वो उसको खींच सकता है, सब नहीं खींच सकते। इसके आगे के भी लेवल हैं। प्रभुपाद जी आए थे पूना में, और पूना में मल्होत्रा जी के घर पे आए थे, और मल्होत्रा जी के घर पे वो बताना भूल गए भक्त लोग कि हम बिना प्याज लहसुन को नहीं खाते, तो उन्होंने प्याज लहसुन बना दिया उस खाने में। तो सब जब प्याज लहसुन के साथ बन के आ गया और भक्त लोगों ने खाया, देखा प्याज लहसुन है, तो प्रभुपाद के बोला, Prabhupada there is onion in it. तो प्रभुपाद ने बोला, तुमने पहले बताया था कि इस फैमिली को? बोला नहीं, नहीं बताया ना, तो अभी कुछ बोलो मत, चुपचाप खा लो। और सबने खाया, सबने वहाँ खाया उसको। लेकिन ये कैसा है, वो अब वो सबका लेवल नहीं है, फिर वो एक लेवल है जिस लेवल पे कोई इतना बड़ा डिसीजन ले सकता है, है ना। किसी ने बोला प्रभुपाद को कि अगर मैं साइबेरिया जाऊंगा उधर प्रचार करने रसिया के ऊपर ठंडे इलाकों में, तो खाऊंगा क्या? वहाँ खाने के लिए कुछ नहीं है, केवल नॉनवेज मिलता है। प्रभुपाद ने बोला ईट मीट एंड प्रीच। अगर कुछ खाने को नहीं है तो प्रचार जो है ये खाने के रूल्स से ऊपर की चीज़ है।
तो ऐसा कहीं ज़रूरत पड़ गया कि तुम मर रहे हो तो बोले कि तुम नॉनवेज खा लेना लेकिन प्रचार करते रहना। कहने का मतलब ये नहीं कि नॉनवेज खा लीजिए जाके, ये कहने का भाव नहीं है। भाव समझिए, भाव काफ़ी ऊंचा है। ऑर्थोडॉक्सी कहाँ तक चलेगी, कहाँ उसको छोड़ना है, ये पता होना चाहिए। जैसे एक जगह मैंने ये बोला ये चीज़, तो एक डॉक्टर, एक माता जी हैं, वो आई मेरे पास सवाल पूछने के लिए कि प्रभु जी क्या आपने अपने जीवन में कभी ये खाया है? <laughs> मैं बोला मैंने कभी नहीं खाया। फिर आपने कैसे कह दिया? मैंने बोला नियम नियम है, मैंने नहीं खाया है, कभी नहीं खाया है और आगे कभी नहीं खाऊंगा, लेकिन ऐसा नियम हमको पता होना चाहिए कि ये नियम एक है, ऐसा भी है कि अगर कहीं प्रचार करने चले गए वहाँ कुछ नहीं है। कभी कभी मैंने देखता हूँ कोई बहुत बड़े वैष्णव है, कहीं चाइना में चले गए खाने के लिए, किसी ऐसे रेस्टोरेंट में उनको खाना पड़ रहा है जो जैसे माइकल क्रीमो प्रभु हैं, दुत्तकर्मा प्रभु आए थे पूना मंदिर में प्रचार करने, तो बताया कि वो चाइना और कहीं कहीं गए थे प्रचार करने के लिए, क्लासेस देने के लिए, तो फिर वो रेस्टोरेंट में जाके खाते हैं बाहर, और बाहर के रेस्टोरेंट में सब कुछ मिलता है, <laughs> नॉन वेज और वेज सब बन रहा है वहाँ पे। तो उन्होंने बोला कि मैंने ऐसी चीज़ खाई जो क्लियर कट वेज आइटम था, बोले ब्रेस्टेड ब्रिंजल, वो जो बैगन को फाड़ के फ्राई किया हुआ था वो खाया मैं, तो उन्होंने खाया। लेकिन वो पूरे दुनिया में प्रचार कर रहे हैं, हर हर मंदिर में जाते हैं प्रचार कर रहे हैं, कंट्रोवर्सी नहीं कर रहे हैं हम यहाँ पे, कुछ कंट्रोवर्सी क्रिएट नहीं कर रहे हैं। ये मत समझिए एक नए व्यक्ति को लगता है कि मैं भी तुरंत इसको कर लूँगा, वो उसके अपवाद को लेके मेन चीज़ को छोड़ देता है। बात का बतंगड़ बनाना बोलते हैं इसको, जो बात है उसको छोड़ के बतंगड़ बना देना, कुछ का कुछ का कुछ और बना देना। यहाँ मेन प्रिंसिपल है कि प्रीचिंग इंपॉर्टेंट है और उसको छोड़ के बाकी चीज़ों को बतंगड़ करना होता है। लेकिन समझने के लिए आपको पता होना चाहिए, और भी ऊपर के लेवल हैं, अगर आप हजम कर सकते हैं तो हम बताएं, <laughs> है ना। भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर अपने मठ में एक बार ब्रिटिश हाई कमांड जो थे, ब्रिटिश के जो बड़े ऑफिसर थे, उन लोगों को उन्होंने बुलाया था। और जब उन लोगों को बुलाया था तो वो लोगों को वहाँ पे नॉन वेज खिलाना था, तो उन्होंने बनवाया, एक ब्रह्मचारी को भेजा और जाके मंगवा के उन्होंने बना के उनको खिलाया, लेकिन खुद नहीं खाया, आश्रम के भक्तों को नहीं खिलाया। आप अब आप सोचेंगे कैसे हुआ, how can he allow, how can Bhakti Siddhanta Saraswati allow this to happen in his math. मेरे भाई, मेरे भैया, आप याद रखिए, आप ये इंडिपेंडेंट इंडिया में आप बात कर रहे हैं, जहां आपने कभी वो ब्रिटिश इंडिया देखा ही नहीं। ब्रिटिशर्स क्या चीज़ थे, कितना दबाव था उनको इंडियंस के ऊपर, और कैसे लोगों को फांसी पे लटकाते थे, क्या जान की कीमत थी, ये आपको उसका एक मोल पता नहीं। उस जमाने में वो रह रहे थे, 1910, 20, 30 का जमाना था।
आज़ादी के पहले वर्ल्ड वार वन और वर्ल्ड वार टू के बीच का समय था ये सब। और उस समय आप एक ब्रिटिश ऑफिसर को अपने मठ में बुला रहे हैं, आप उस प्रेशर को समझिए, उस व्यक्ति को कैसे आपने मैनेज किया। और उसके बाद क्या हुआ, वही व्यक्ति को लेके जब वो मायापुर आए, मायापुर का पूरा रोड उसने बनवा दिया, ब्रिटिशर्स ने बनवाया रोड जो है। इसका मतलब है कि उन्होंने उसको इफेक्ट, उसको ले लेके यूज करना भी सीखा। ये नहीं गोल था कि वहाँ पे नॉनवेज खिलाया, ये बात का बतंगड़ हो जाएगा। लेकिन ये बात भी जानना जरूरी है कि तेज किसको कहते हैं, कौन किस चीज़ को पचा सकता है, है ना। तो इसलिए ये जो उदर भाजन है कि हर चीज़ को पचा सकता है, साधु के लेवल के ऊपर है कौन कितना पचा सकता है, है ना। और वो दिख जाएगा उसके इफेक्ट के साथ, वो कितना पचा पा रहा है वो दिख जाएगा। हम्म, कई बार लोग प्रेसिडेंट बन जाते हैं और प्रेसिडेंट बन जाते हैं, प्रेसिडेंट मतलब ये मंदिरों में, मंदिरों के अध्यक्ष बन जाते हैं, और अध्यक्ष बनने के बाद जो है उनको जब कहा जाता है कि आप ज़रा छोड़ दीजिए, वो छोड़ते नहीं हैं, <laughs> वो आसक्त हो जाते हैं। तो वो जो पोस्ट मिला है ना प्रेसिडेंट का, अध्यक्ष का, वो आप पचा नहीं पाए, विष बन गया आपके लिए, और आप उस विष को लेके अब आप जी रहे हैं, आसक्त हो गए, है ना, उदर भाजन नहीं हुआ। हरे कृष्णा। <laughs> तो ये हुआ अग्नि के बारे में, है ना। आज का समय अब बहुत कम बचा है, कोई प्रश्न और दिख नहीं रहा है मुझे यहाँ पे। यहाँ who asked this question? I think Salabh Gupta. Salabh Gupta प्रभु ने सवाल किया था उदर भाजन वाला। I think we have, if अगर आंसर क्लियर है, ठीक है, ठीक है, ओके। और तो कोई सवाल? कमल राठी जी, शंकर जी ने भी विष को, अरे वाह वाह वाह, कमल राठी जी ने बोला है शंकर जी ने विष को पचा लिया था, वाह वाह वाह। ये उदाहरण के बिना तो कमी पड़ता था। अब ये एकदम आइसिंग द टॉप, एकदम आइसिंग द केक हो गया, फाइनल पंच लग चुका है। शंकर जी हमारे एकदम फेवरेट। शंकर जी विष पी गए थे, विष। कोई कहता शंकर जी गांजा पीते थे, अरे पहले विष पिए थे, और विष पीने के बाद वो मरे नहीं, और गांजा पीने के बाद वो पगलाए नहीं। गांजा पीने के बाद कभी ये नहीं सुने कि घर में आके लाठी से भवानी को पीटे, ये कभी नहीं सुनने को मिला। तो तुम जब पचा नहीं सकते हो तो उस महान व्यक्ति को, जो तेज व्यक्ति है जिसमें, उस तेजोमय व्यक्ति को आप नकल नहीं कर सकते और उसके दोष को भी नहीं देख सकते। जैसे कि उदाहरण देते हैं प्रभुपाद जी सूर्य का। सूर्य क्या करता है कि कहीं पे किसी ने पेशाब कर दिया, उधर से बैठे बैठे उसको सुखा देता है और सुखा के उस, उस स्थान को एकदम ड्राई कर देता है, है ना। कुछ दिनों तक अगर सूर्य चलता रहे पूरा वो पता भी नहीं चलेगा ऐसा कुछ हुआ वहां पे। उसमें तेज है, उसमें वो तेज है कि वहां से बैठ के उसको साफ कर सकता है। तो उसके दोष को आप नहीं देख सकते, उसमें वो तेज है। जैसे कि एक छोटा सा उदाहरण लीजिए दुनिया में, जैसे कि अगर हम लोग गाड़ी चलाते हैं, सिग्नल पर रुक जाते हैं कि नहीं?
सिग्नल आता है रुक जाते हैं, है ना। लेकिन वहाँ पे जो मंत्री जी की गाड़ी आती है वो नहीं रुकती है, वो निकल जाती है। और आप नहीं बोल सकते मंत्री जी को क्यों नहीं रोका, आप जाके झगड़ा करिएगा ट्रैफिक वाले से, वो मंत्री जी का क्या गाड़ी क्यों नहीं रोका। सबके लिए नियम एक होना चाहिए, कहीं भी सबके लिए एक नियम नहीं है। चाइना में भी नहीं है, चाइना में भी मंत्री की गाड़ी पहले निकलती, रसिया में भी नहीं है, कम्युनिज्म के घर में भी नियम एक नहीं है। बाकी छोड़ दो यारो, कहीं एक नहीं हो ही नहीं सकता। पूरे संसार में एक नियम हो ही नहीं सकता, नियम अलग अलग होगा ही सबका। तो तेज व्यक्ति के लिए वो नियम नहीं लगेगा जो एक सामान्य व्यक्ति के लिए लगेगा, है ना। हरे कृष्णा। और कोई प्रश्न होगा तो इसमें डालिएगा। हमने आज आठ गुरु तक हम पहुँचे हैं, कल से हम नौवें गुरु के चर्चा करेंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग होता जा रहा है डिस्कशन जो है। तो आ, हमारा जो यूट्यूब चैनल है Keshavanand das, उस पर सारे लेक्चर्स बाद में लोड हो जाते हैं। तो किसी को अगर अलग से यूट्यूब में देखना है तो वहाँ पे जाके देख सकते हैं, उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। और फेसबुक जो है ट्रूथ फ्रॉम Keshavanand, इस पर भी सारे लेक्चर्स रहते हैं। तो आप जहाँ पे भी आपको सुविधा हो वहाँ से आप देख सकते हैं। हरे कृष्णा। और कोई प्रश्न होगा तो डाल दीजिए कमेंट में। Thank you very much. जय श्रील प्रभुपाद।